आज हम लोग पहला यहानना का पुस्तक से पढ़ेंगे उन्हीं यहानन नाला मद्याए देने इर्वदां बाटे पहला यहानना चार का बीस यदि कोई कहे कि मैं पर्मेशर से प्रेम रखता हो और अपने भाई से बैय रखे तो बहुँ जूटा है क्योंकि जो अपने भाई से जिसे उसने देखा है प्रेम नहीं रखता तो वो परमेशर से भी इसके लिए हमें परमिशर से प्रेम करने का एक नीव बात है उसी के साथ वोई तुल्यक का समानता का एक बात है यहाँ पर अबने अभिपड़ा कि हमें भाईयों से भी प्रेम करना है इन नमन दयवते स्uses नेग इंदे अडिस्तादू सखोदर मारे स्नेग इनदे शियूअगर इनद के झिलिए हमें देवसास्त्र इंद आणड आ न थेंदू डिश्तादू परने टोटा है पहला यह ना चार का उनीस में पढ़ते समय में परमेशर से प्रेम करने का जो नीव बाद जो शुरुवात था हमने किया वो उनीस वाख्ये में पढ़ते पढ़ेंगे तो हम देखते हैं अधिय नम्मे स्नेग इच्छत गोंडे नाम स्नेग इन इस पढ़ना ह तो यह हमसे प्रेम करते हैं कि पहले उसके हमसे प्रेम किया अंबलो रोबयों का पुस्टग पाज का नव् दस 11 में पढ़ते समय में आपड़तें इस वाह पर देखते हैं कि जब हम लोग पापी थे जब हम शत्रू जब हम दोशी ही थे परमेश्वर ने हम से प्रेम किया। प्रेम करने का बुनियाद इस आदार पर है कि उन्होंने पहला हम से प्रेम किया। जब हम से प्रेम किया इसले हमको एक कारण मिला परमेश्वर को प्रेम करने के लिए। जब हम से प्रेम किया। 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 जिसके वजवर से हम देखते है कि प्रेम को भी हम से प्रेम करने का वो मूल्य कारण मिला। पुत्र का लहू बहाने के वज़े से हम से प्रेम करता है। तो अभी क्योंके हम लोग परमेशवर के साथ हमारा मेल हो चुका है जिसके वज़े से अभी हमारे पास एक बुनियाद आ गया है एक नीव आ गया है कि अभी हम परमेशवर से प्रेम कर सकते हैं उन्होंने हमसे प्रेम किया है उसके आधार के वज़े से अभी हमारे पास भी कारण है प्रभू को प्रेम करने का पॉल्के मेल मिलाब के वज़े से औरे काम हुआ वहाँ पर बताया गया है अवन वन्न दूरत तुल्ल वरकुम समीवत तुल्ल वरकुम समाधानम प्रसद मिच्चू इन्द पदिन वागित यह मिलाब के वज़े सत्रा पटना और उसने आकर तुमें जो दूर थे और उन्हें जो निकर्टे दुनोंको मेल मिलाब का समचार सुनाया जो दूर थे और नजीक है उन दोनों को परमेश्वर ने क्या किया चांती और मेल मिलाब का वचन सुना कर उनको उस उपसित्ति में लेकर आया हमलोग सोला में हम पड़ते है कि हमें परमेश्वर की साथ हमें मेल मिलाब किया हमलोग परमेश्वर से मेल मिलाब करने के लम देखते कि येश्य मसी ने अल्रेडी कर दिया है मनिश्वर के विशे में आते समय में हमने देखते है कि परमेश्वर ने मनिश्वर जात को तीन भागों में बाटा है तीन जाती के रीती से है परमेश्वर मनिश्वर जात को देखता है एक है यहूदी एक है अन्यजाती और तिसरा है प्रभू का मंडली तो पहला कोरिदी 10 का बत्तीस में है जिसका वो विशेक को हम पटते है उसको लेने का जरूरत नहीं है लेकिन हम जानते है कि यहूदी और अन्य जाती जब इन दोनों में से जो नया जनाम पाते है उन लोग दोनों मिलकर बन जाता है प्रभु का मंडली, प्रभु के लोग तो पहला क्या हो गहता है यहूदी और अन्य जाती के संबध में यहूदी और अन्य जाती आपस में शत्रूते अपर अवरे नरिपिकेए अवरे शिस्टूछे याना करतावा कालिबरे करूश Vensmic Armanda उन दोनों को भी मेल मिलव करने के लिए उन दोनों में भी मेल मिलाप हो सके उन दोनों में भी शांती आ सके वो शांती भी लाने के सिद्ट वी शिर मसी कर Indonesia पर मरा और वहां पर भी अन्य जाती और यहुदी लोगों को उन दोनों के जातियों के आपस में बीच में लाने के लिए भी इपर भी इश्व मसी ने लहू बहाया अब तो मसी इश्व में तुम जब पहले दूर ते मसी के लहू के दवारा निकट हो गए हो तो हम जाते की पिता परमेशुर के निकट आने के लिए हमें लहू चाहिए और दो बनिशे जात जो यहुदी और अन्य जाती है उन दोनों के बीच में भी मेल बिलाप लाने के लिए जो शत्रतों के दशामे थे उन दोनों के बीच में भी मेल बिलाप लाकर दोनों जाती हो की बीच में भाईचारा और प्रेम लाने के लिए भी येश्व मसी का लहू का जरूरी था तो जो दूर थे और जो नज्जीक थे तो दूर थे मलब जो अन्य जाती है और जो नज्जीक थे यहुदी लोग इन दोनों के बीच में भी आपस में भी प्रभी प्रेम और एकता आगया बाइचारा आगया अपादने पद्रेट नवाइच दूरता आइडना यहुद नेयुम जादी आईएं समेवस्तर आइडना यहुद नेयुम तंव मेलाड़िपी क्यान समाधान इतने शुविशेशम अधायज दैवत तोड़ला समाधान मेंदा आ अधे आएडन दैना सभोधर मारीं ताम बिद्रेट नेयुम जाती लोग और यहुदी लोग इस तरह आणने जाती और यहुदी लोग यह दोनों जो एक दूसरे में जो जुन में शत्रू था उन दोनों को भी प्रभी येश्य मसीगे लहू के द्वारा प्रेम किया निकट जैसा हमें परमेश्वर के निकट आने के लिए मेल मिलाप करने के लिए ये लहु बहाया गया उसी रिती से यहुदी और अन्या जाती याने कि मनिश्य और मनिश्य के आपस के बीच का दरारे को भी पूरा करने के लिए येश्य मसीग का लहू के द्वारा मेल मिलाप हुआ जैसा हमें परमेशर से निकट आने के लिए येशु मसी को लहू बहाना पड़ा और बाईयों के बीच में आपस में एक दुसरे के साथ प्रेम और भायचारा रखने के लिए मेल आने के लिए येशु मसी ने लहू बहाया आपस में अपना लहू के दोरा करने के बाद आईसा कार्य ने लिए येशु मसी ने परमेशर से मेल मिलाब करने के लिए अपना लहू बहाया मेल मिलाब का सेवा करने के बाद अगर कोई विखती केता है विश्वासी केता है कि मुझे परमेशर से प्रेम कर सकता हूँ और मैं भाई भाई परद्धु भाई से में प्रेम नहीं कर सकता बोला तो उसको अभी तक परमेशर का प्रेम का पूर्ण चित्र समझ में नहीं आ तो ऐसा दशा की परवेशर से मेल मिलाब करने के लिए ये शुबसी ने लहू तो बहा दिया है लेकिन भाई भाई में आपस में या मनिश्य मनिश्य की बीच में जो दरारिता उसमें मेल मिलाब के लिए ये शुबसी का लहू का जरूरत नहीं है या क्योंकि मेल मिलाब नहीं हो सकता करके ऐसा जिन्ता और विचार पहिले सप्ता के विश्वासियों के बीच में हुआ था जो जब हम लोग याकूप का बुस्तक पड़ते समय में वापरम देखते हैं तो इसके लिए वापर याकूप का पुस्तक दूसरा द्याय चार सजा पड़ते समय में वापर मंडिली का अवस्ता हैसा हो गया कि अमीर और गरीब लोगों के बीच में भाईयों के बीच में बेदबा होने लगा अमीर अमीरों के साथ बैठने लगा गरीब गरीबों के और गरीबों को अमीर लोगों ने मिलकर गरीबों को दबाने शुरू किया तो ऐसा रहते हैं समय में याकूप यहाँ पर लिखके कहत लेकिन बाईयों की बीच में भाईचारा रखने का विशय का पूर्न तो लोग समझ में नहीं आया तो जिस रिती से येश्य मसी का लहू मुल्यवान है मसी की परमेश्वर के साथ हमें मिल मिलाब करने के लिए उसी रिती से वही लहू साबर्दी है एक भाई दुसरा भाई को प्रेम करने के विशय में तो ये बात जब उस अबही के भाई लोगों को पहले सब्ता के लोगों को समझ में नहीं आया वो लोग शारी रिक होकर प्रमेश्वर का प्रमेश्वर का प्रमेश्वर का गहराई का सही अर्तों लोग नहीं समझ भाए तो मैंने उसके मुह पर उसका सामना किया क्योंकि वह दोशी ठहरा था अब अम्डियों के कैफा वह पत्रोश वह पोछा तो उसने कैफा याडि की पत्रोश के जीवन में एक ऐसा बड़ा दोश उसने या गल्ती उसने ढूंडा और यहाँ पर हम पड़ते हैं समय में दोशी ठहरा था करके सब स्वस्ष्ट रिती से लिखा गया है अईसा क्या गल्ती था के फाक में पत्रोश में जो पावलोश जून लिया तो पत्रोश अपने खतों में ये विशेबस पस्ष्ट से पहले सही लिखा था कि परमेश्र के उपसिति में मेल होने के लिख हमें येश्वमसी चाहिए और उनका लखू बहाया है वो बहुत जरूर ये करके इससे एक बास स्वस्ष्ट होता है कि पत्रोश अच्चे रिती से जानता था कि पर येश्वमसी के लखू बहानने के वजे से ही अमारा परमेश्वर के साथ मेल मिलाप हुआ है येश्व के लहू के द्वारा भाई भाईयों के बीच में यानि कि यहुदी और अन्यजाती के बीच में भी मेल मिलाप हुआ है करके ये बात का स्पष्टता पावलोस के उस विशय का सत्य को गहराई वो अनुबाव नहीं कर पाया था इसके विशय में वहाँ पर पावलोस वाके 14 में पढ़ते समय में कहता है कि कि तेरे अंदर सुसमचार की जो सच्चाई पर थी उसके सीधी चाल चलन वो नहीं चल रहा था पर प्रभु का दास बताना चाता है कि जो सुसमचार की सच्चाई है जिसके द्वारा मेल मिलाप हुआ है उस मेल मिलाप का खासिय दिये है कि हमें परमेश्वर के साथ भी मेल मिलाप हुआ है और उस एश्वसी के लहों के द्वारा भाई भाई भाईयों के बीच में भाई और भाई के बीच का आपस का दूरी में भी मिल मिलाप हो गया है वो सच्चाई यहाँ पर प्रभु का दास प्रकट करता है आपना लगु के द्वारा जो दूर थे और जो नज्जीक थे यहुदी उन दोलों के बीच में भी मिल मिलाप लाया है यही है तू समाचार का सत्य है अबन दैवत्ते स्नेहिकें यहन परेगें सहोधर ने स्नेहिक आदरीकें जीएंगें जीएंगें पोल्ड एशी चेदु तूर्त सिसरोट्ष येवड़े वरी भागी वशम मात्रमें कारणा अवन यल्ना सत्तुरू दैवत्तोरूल सत्तुर्थू माधि फरिस्परम सहोधर मारी अभिर्त आपडिकेन अणिए व꺼च्छ तेूए यह दियारतम दैवती नरिपिच्च्चू सहो धर मारे नरिपिचा आँली यह सोछ याना करताव दने गतीयत लेटर पर इसलिए प्रभी येशेमसी ने आपना दिल में जो सबसे बड़ा जिम्मादारी जो लेया था जो कुरूष का कारियों को हम देखते हैं यह कुरूष का बाग को हम देखते हैं जो उपर की और का जो कुरूश है वो हमें परमेश्वर के साथ हमें मेल मिलाब किया तो एक विश्वासी जब ये देखता है कि उसको येश्मसी के लहू के द्वारा परमेश्वर के साथ जो उपर के और जाता है उस कुरूश के द्वारा उसको मेल मिल आप किया है अपले आदिवा सभी अपसोल प्रभृती ले योरी डिफरेंस अपिनी इन देले दों दिर्मों और हम देखते कि पहला सप्ता में इस विशे में ये बहुत बड़ा गडवडी और भाई-भाईयों की बीच में खास रिती से यहुदी और अन्य जाती के बीच में बेदबाव रहता था जो हम प्रेरितों का कारिया में भी अंपड़ते हैं पहला सब्ते का जो विश्वासी लोग थे खास रिती से यहुदी लोग जो यहुदी दरम छोड़कर मंडली में आये ते कलिशा में आये थे उन लोग के अंदर तभी भी यह विचारता कि यहुदी लोग जो है उचा दरम के लोग है और अन्य जाती जो है चोटा जाती के लोग है तो इसके लिए इस विशे का बातों को स्पष्ट में लाने के लिए कि किस रिती से एश्मसी का कारी क्रूष के कारी के दौरा हमें भाईयों के बीच में भी आपस में मेल मिला पुआ है कासरिती से यहूदी और अन्य जातियों के बीच में भी मेल मिला पुगया है दोनों जाती यहूदी जाती और अन्य जाती दोनों भी अभी भाई भाई है करके ये बात का स्पष्टता को और अधीक गहराई से बताने के लिए प्रेरितों का कार ये 15 अधियाए में हम देखते है कि पहले वार वहाँ पर भाई लोग 71 होकर इस विशय में उलोग चर्चा करते है अधियाए में आधान वाई किना अपोस्वल मारे इस संगली पुरुच विजारिबान अपोस्वल मारे मोटपन मारे वन्दू गूरी बड़ा तरक उणडाई नोड़ाई किना अधियाए अधियाए में नापर आट और नौमें पटते है समय में आपर पवलोस पत्रोष आपने गवाई देखता है और मनों को जाचने वाला परमेश्वर ने उनमें जो हमारी तरफ पर पवित्रात्मा के द्वारा उने भी दिया है करके ये गवाई दी और विश्वास के द्वारा उन मन की जो शुद्ध करने के हम के विशे में उनमें कोई भी बेद नहीं रखा है लुड़े लिए जिस रिती से मनीश्य को परमेश्वर के साथ मेल मिलाब करने के लिए येश्मसी का लहू के द्वारा ही हुआ है और कोई रास्ता नहीं है उसी रिती से बाई और भाईयों के बीच में आपस में एकता होने का कारण भी हम देखते हैं कि वो येश्मसी का यह विश्वासी को मेल मिलाँ के मनुबावना में देखना है इसलिए यह विशाय को हम देखते है कि पत्रों में जब लिखते है समय में यहना भी इस विशे को इस भाईव के विशे का एकता के विशे में यहना भी इस विशे में सबस्चरीति से कहने लगा पर यहां तो उसमें और तुम में सची ठरती है क्यांकि अंदेकार मिटता जाता है और सत्य की जोती अभी चमकने लगी है तो आपर प्रभु कहता है कि फीर में तुम कोई नए आगया देता हो और ये तो उसमें और तुम में सच्छी टहरती है तो वो क्या है जो सच्छी टहरती है कि जिस रिती से तुम लो परमेशर से प्रेम करते हो उसी रिती से एक भाई दुसरा भाई को आपस में प्रेम करने का विशेय में वो येश मसी में ये भेज की बात चुपा हुआ है अब आपने चिंदी रिख्त तिला ने? मदलब क्या क्या क्योंकि येशु मसी के लहुक बहाने के वजे से ये मेल मिलाप हुआ है? अब हम अब ड़े करता हुदाने परें तोंडे येशु मसी ने खुद इस विशय को कहा था येशु ने कहा कि जिस रिती से पिता पर्मेश्वन मुझसे प्रेम करता है वो तुमसे भी प्रेम करता है येशु ने कहा था कि क्यूके मैं अपने आपको कुरूश में बरने के लिए या फिर मैं अपने आपको बलिदान करने के विशय में अरपन करने के वज़े से पर्मेश्वन मुझसे प्रेम करता है मतलब क्या कि अगर येशु मसी ने लहूब आया तो जैसा हम लोग पर्मेश्वन के साथ मेल मिला फोगा उसी रीती से हमें एक दूसरे भाईयों के साथ भी मेल मिला फोगा का बेद पर येशु मसी ने हमें इस विशय में कहा था इसी आदार पर है भाई और भाई के बीच में मेल मुहोता है करताव का उस कुरूष का मुर्तियू के द्वारा लहू बाहने के वजे से मेल मिला फोगा कार्या एक परमेश्वर के ओर हुआ है और दूसरा भाई-भाई के आपस में हुआ है करके ये दोनों बात को हम देखते है अब नमला अधने रंडिने पदन उन्द वाई कमोल्ड दोका ग्यारा में हम पड़ते है विशुद्धी अरिकन विशुद्धी के पिड़न वुरकों यल्लाम उरिवनलों पिदाव इदु खेदु वाई अवन अवरे सहोधर्मारन विलित्मान लेजी के आदे अब लिवड़े पिड़ावंगे लेकोला प्रवेशनू नमक सहोधर्मार लेकोला प्रवेशनू पूरु अडिस्तान मान कृस्तु चिंदिया कालिबर कूच ले मरन वालेंगेल अवन्दे सरीर यागत्ता लाना नमक रंड़म साध्यमाई तेदु नूँ मतलब क्या कि जिस रित्ती से हमें परमेश्वर के साथ हमारे मेल मिलाप हुआ है उसी के आदार पर हमारे भाईयों के साथ भी मेल मिलाप हुआ है यही सच्चाई को बताना चाहता है तो एक बली के वज़े का कारण का इतना बड़ा खुलासा माँ पर हुआ कि यही मसी का बलिदान के वज़े से हमें एक स्वरिगिया पिता मिला केवल उतना ही नहीं लेकिन हमें बहुत सारा भाई भी मिले और यह एक ही बलिदान के दुआरा होने वाला परिणाम है इसलिए जब हम पत्रों में पड़ते हैं समय में पहला यहनन एक का चार में हम पड़ते हैं और यह बाते हम इसलिए लिखते हैं कि हमारा अनन्द पूरा हो जाए अर वो आनन्द क्या है उसका तिसरा वाक्य में हम पड़ते हैं जंगल कंड़न केट्ट मुलो निंगलोड कूटायम उन्डागे एंड़तेने निंगलोड अरी जंगलोड कूटायम ही हो हमने देखा वाकी तीन में वापर आखरी बाग में लिखा है अब वो परमेश्वर उसका पिता बन गया तो पिता के साथ सवबागिता रख रहा है तो इसके लिए ये बात हमने पहले ही हमने पैड़ा पड़ा था जो विक्ती परमेश्वर से प्रेम करता है कहता है यानि कि परमेश्वर के साथ संगतिय करके बोल रहा है परंदु भाईयों के साथ प्रेम नहीं मेल मिला आप नहीं है तो वो जूट बोल रहा है इसके लिए हमें परमेश्वर से प्रेम करने का ये एक बहुत बड़ा कार्य आमारे जीवन में होता है क्योंकि परमेश्वर ने क्योंकि हमसे पहला प्रेम किया उस पहला उन्होंने हमसे प्रेम करने के द्वारा उन्होंने क्या किया उन्होंने अपना पुत्र देकर हमें उस बलिदान के द्वारा हमें लहू के द्वारा हमें मेल मिलाप किया उस मेल मिलाप के आदार में हमें परमेश्वर के साथ सब आगेता और संगती है। ऐसा विक्ति जब वो प्रभु के भाईयों के बीच में रहते समय में ये बाद वो जब याद करता है कि परमेश्वर से मेल मिला पोह विक्ति वो भाईयों से भी वो प्रेम करता है उसी आधार पर इन अधे अधे लिए तो इसके लिए हम जब देखते हैं कि एक एक यगधायगकु प्रेम करने करते रहते समय में और क्यूंकि यह डोनों भाई लोग आपसे बहुत समय से जानते हैं दोनों शुरुवाज से लोग थे हैं मंदली में थे सब काम साथ में करते हैं एक भाई दुसरा भाई का मदद करता है लेकिन नया आया हुआ भाई किसे वो उत्रा प्रेम नहीं करता है उसका मतलब क्या हो गया कि वो पहला भाई जो एक दुसरे शुरुवात में प्रेम करने वाला विक्ति वो दोनों प्रेम शारीरिक आदार पर हो रहा है मसी का प्रेम के आदार का जीवन के आदार पर नहीं कर रहा है क्योंकि हम जो दोशी और शत्रूत है ऐसा हमारा आवस्ता रहते समय में बिना कोई कारण का परमेश्वर ने अगर हमसे प्रेम किया है तो ऐसा है तो हम भी भाईयों को आप प्रभू का प्रेम करने का विशय का बात जो है वो हम लेखाओं में लेखाओं में पढ़ते समय में किता स्पास्टाय करके हम देखते है खास रिती से हम पहला यह ना दो का नवदस पढ़ते समय में हम देखते है नवदस जो कोई ये कहता है कि मेर जोती में हूँ और अपने भाई से बैर रखता है वो अब तक अंदकार ही में है जो कोई अपने भाई से प्रेम रखता है वो जोती में रहता है और ठोकर नहीं खा सकता तो यहाँ इसके लिए जो एक विक्ति कह रहा है मैं जोती में हूँ मदलब क्या कि वो परमेश्वर से बहुत प्रेम काता है परमेश्वर के साथ अच्छा संगती है लेकिन जब उसका विक्ति का दनुबव में आते समय में भाईयों से वो प्रेम नहीं करता उसको भाईयों के साथ संगती पसंद नहीं है अकेला रहना पसंद है कोई प्रकार का संगती नहीं करता तो वो क्या कर रहा है वो परमेश्वर से प्रेम कर रहा है बले ही वो बोलता हो, बले ही वो जोती पर चल रहा है बोलता हो, लेकिन भाईयों से प्रेम ना करने के वज़े से क्या हो गया, वो अभी भी अंदकार में है। बले ही वो बाईयों से प्रेम करना है करके बोलते हैं समय में, वो सिव हमारा मंडली में आने वाला विश्वासियों के बीच में प्रेम है करने का विशवे नहीं, बलकि उसी के साथ येश्य मसी का नया जनम पाया हुआ, जिसका उद्दार हुआ है, उन सभी लोगों के साथ प्रेम का सहब आगेता होना जरूरी है, खास रिती से उन भाई लोगों ने जो एफिश्यों के बुसक में हम पड़ते समय में, जो साथ प्रकार का एकता है, उस उबदेश को मान कर चलने वाले, ऐसा मसी में, वो सब लोग हमारे मसी में सहब आगी है, हमारे भाई लोगे, बले हमारा मंडिली में ना आता हो, परन्तु वोस उबदेश को मानता है, तो वो हमारा मसी में भाई है, अब क्रिस्तिवने संदोशन नम्मले नरन्य ओड़ुवान, डेवतिने परिशुद्धाल माव, नम्मले नरन्य ओड़ुवान, आलमाव इंडे उरु पूर्ण देले नम्मले एता हम कड़िये नमेंगल, येशु परहिए न वरी वेवस्ते हुणड़, अधिया आत्मा से बरकर भैते रहने का अवस्ते में अगर हमें होना है, तो येशु मसी ने जो आगया दिया ता उस विशे में होना जरूरी है, येशु नका बुस्तक 15 अधिया का 11, 12 पड़ते समय में हम इस विशे कौन देखते हैं हाँ, हमारा यह तो निश्य है कि जिस विती से वे प्रभुईशों के अनोगरह से उद्दार पाएंगे इसले कही थी, कि मेरा आनन्द तुम्में बना रहें, और तुमारा आनन्द पूरा हो जाए आनन्द पूरा होने कि ले, क्या करना है करके यहाँ पर प्रभु केता है जैसा मेरे तुम्से प्रेम किया तो मलब जैसा प्रभु ने हमसे प्रेम किया है, उस रिती से हमें भी दुसरे भाईयों को देखते समय में कोई भी बेदबाव ना रखते हुए, कोई भी शर्त ना रखते हुए मसी के प्रेम में हम लोग बर कर दुसरों को हमें उसी रिती से प्रेम करना है जैसा मसी ने हमसे प्रेम किया, वो ही सच्छा प्रेम में जब हम एक दुसरे को प्रेम करकर वो उस प्रभू का आगया मान कर और एक दुसरे को प्रेम करके चलते रहते समय में, तब क्या होता है? प्रभू का प्रेम में बर जाता है, यानि कि क्या उस प्रेम में बरना या आन प्रमेश्वार ने जिस माप से हमें प्रेम किया, वो हमसे बड़ा प्रेम किया, उस रीती से हम प्रेम बायों से हम कभी प्रेम नहीं कर पाएंगे, लेकिन उस रीती से प्रेम करना है, बिना कुछ बातों को देकर, शर्त को देकर जो प्रभुने हमसे प्रेम किया, उसी रीती जीए जा रहेंगे वहांपर सिफ में और पर्बु और परमेश्वरी एक दुसरे को प्रेम करके जीएंगे आईसा आवस्ता नहीं रहेगा हम जीए जीवन के लिए जीने जा रहे है स्वर्ग में वहांपर एक एक विश्वासी और परमेश्वरी बस ओलोग दोनों आपस में प्रेम करके जीएंगे ऐसा सिर्फ उतना ही सीमित वाला स्वर्ग में नहीं जा रहे हैं हम लोग आपने नमका रॉमा लेगा नमा इने पधनाला अधिया अधिया में पड़ते समय में परमेश्वर का राजी का सच्छाई को अम देखते हैं परमेश्वर का राजी केया है सभोधरने स्रेहिक्या आथद नन्मेक्के दोश्णम वरित्तुनु यंदे 14 इंडे 14 आवाखिधी वाईगी आणा निंगड नन्मेक्के दोश्णम वरित्तेरु देवराज्यं पच्छणूम पान्यूम अल्ला नीदियं समाधारू परिशुद्धार्मा वुल्ल संधोश् सभोधरने सेवी के दोश्णम वरित्तेरु आथद नन्मेक्के दोश्णम वरित्तुनु यंदे 14 आवाखिधी वाईगी निंदा ना होने पाए क्योंकि परमेश्र का राज्ये खाना पिना नहीं परंतु धर्म और मेलमिलाप और वाँनन है जब पवित्रात्मा से होता है पर्मेश्र को भाता है तो पर्मेश्र को भाता भी है और बाकी मन के बीच में घ्रेन होने वाला ने बात और ये प्रबु में ग्रहेंड करते हैं, वैसा हम लोग अपस भाईयों के साथ पी करना है. ऐसे करेंगे तो क्या होगा इस विशय में, कि हम लोग परमेश्वर को भी भाएगा, और मनीशों के विशय में पर्मेश्वराज्य में हम लोग ग्रहण किया जाएंगे. आपके अभी अमनों स्वर्ग में जाने के बाद, महापर करोडों-करोडों पवित्र लोग रहेंगे अवरे अल्ला नरिप्पी वरान भेंडि आणा कर्तावाई एशु कुरूशी मारी चलो और उन करोड़ करोड़ो लोगों के बीच में विश्वासियों के बीच में भी मेल मिलाप करने के लिए येश्व मसी ने लहू बाहाया। करोड़ो करोड़ो विश्वासि लोग जो राज्य में हम मिलेंगे उनसे भी मेल मिलाप करने के लिए है वो लहू बाहाया है। इसी विशे को कहते है कि प्रभू ने वचन में कहा कि तुम जोती में चलना। हम जानते है कि हम मृत्यों से पार हो का जीवन में पहुंचे है क्योंकि हम भाईयों से प्रेम रखते हैं। जो प्रेम नहीं रखता है। दशा में रहता है, जो कोई अपने भाई से बैर रखता है, वो हत्यारा है, और तम जानते हो कि किसी हत्यारे में अनंत जीवन नहीं रहता। कोई भी अपना भाई से प्रेम नहीं रखता, वो प्रेम नहीं रखने वाला विक्ति क्या है, मृत्यू में हैं। अन्यों नहीं पढ़िक्के एन वोड़ो आई रुदू, नमबली रखेले एक वरिंदे नहीं मुन्बे होंड आई रुदू, इस प्रकार का नकारत्मक बाते रहता था। प्रेम इसी से जाना कि उसने हमारी लिये अपना प्राण दे दिया है। तो मतलब आपने ये बात तो हम जानते है कि परमेश्वर ने हमें, ये शमसी ने हमें परमेश्वर से मेल मिलाब करने के लिए उन्होंने लहू बहाया था। प्रत उतना ही नहीं। उनका जो प्राण डेते समय में वो हमारी लिये दिया, ताकि हम लोग एक दुसरे से प्रेम कर सके। जिन जिन लोगों के लिए ये मेल मिलाप का कारिय प्रभु ने किया है, उसको ओ अनुबव मिलने वाला परमेशर जिसका पिता हो गया है, वोई लोगों का मेल मिलाप का कारिय जिसके अंदर होने वाले लोग आपस में भाई भाई भी हो गये। प्रित्वी पर जो भी पवित्र लोग है वो मेरे लिए बहुत ही स्रेष्ट लोग है अथी उत्ता मेरे लिए प्रिय लोग है अब कर्थावे नेरिप्पिने स्रेष्ट लोग है इरंड वशं नमक्क तिलिणी विरीगे याण उन्न देवन नम्मे स्नेगिच्चु अधु अडिस्तान अधिल अधु नेरिप्पिने स्रेष्ट आविशमा आई रूँदू रेक्ट जुरीए इनद आविशमा आई रूँदू अधु बोले तम्मिल तम्मिल सत्रकला आई रूँदा नमले परस्परम स्नेगिच्पिकिवान वेंडी अधु नेरिप्पिने स्रेष्ट आविशमा आई रूँदू काल के लिए वो परमेश्वर अभी हमारा पिता बन गया है उसी के साथ साथ इसी मेल मिलाब का अनुबव भाईयों की बीच में विश्वास करने वाले नया जनम पाए हुए लोगों के बीच में कभी मेल मिलाब प्रभु ने उसी लभु के द्वारा किया है जिसके वजे से जो नया जनम पाए हुए हर एक विश्वासी हमारे भाई बाई है प्रभु वो दाकरस के विशेय में अनुबव में बताते समय में तुम लोग आपस में प्रेम रखोगे तो दुनिया जानोगे कि तुम लोग मेरे चेले हो और पिदा परमेशर तुमसे प्रेम करता है अपड़ अधने पदमिन जिन्दे यट्टाम बाक्यम पंदरा का आठ में हम पड़ते हैं इन्दे वलड़ फलंक आएकंकि अने आल इनने पिदा प्युटिक्टव। मेरे पिदा की मेहिमा इसी से होती है कि तुम बहुत चा फलनाव अपन यंद आणा पालम् थम्विल तम्यल प्रेम करते हो जो है सच्छा पल अपोल आ स्नेहत्ति लिए अपलम नमले वर्दुचिवरिम्पोल्स नेहत्ति हिंदे पलम् अदल आण डैवराजीतने मरमम अदल आण नमले सोरगत्ति लो शुखत्ति लो उरिम्मेचच्छ संदोशी गाम बोगें लो इबस जीवी गाम बोगें नम्मक्क पगय उन्डागनोद, इरशी उन्डागनोद, दुरुपुण नम्मले देवति निवर्थिक्पें के अन्कड़विल्द आई पूगनोद, अब देवति नम्मले कोंड़े कोंड़े इनकनननना उन्लोकल सभील, इस्नायकम पर्दसु पिच्च, नरिप्पने सिस्र पूशा मानी के पड़ेगे आना, नमले अन्योंड नियस नहीं के बोड़े इसलिए प्रियोड जब हम लोग आपस में एक दुसरे के साथ प्रेम करते रहते समय में, वहापर पर परमेश्वर का महिमा होता है, और वहापर राज्य का अनुबव है, जो वहापर एक दुसरे दुसरे के साथ प्रेम करते रहेंगे, तो जिस रिती से हमें जब परमेश्वर से मेल मिलाब जब हमारा हुआ, तो हमारा और परमेश्वर का मेल मिलाब का कारण ये है कि ये शुमसी, तो मला हमारे और पिता के बीच में जिस तरह प्रभी ये शुमसी खड़ा है, मला हम वह पर हम प्रभू को भी देख रहे हैं और पिता परमिश्वर को भी देख रहे हैं उसी रीती से भाई-भाई लोग जब आपस में प्रेम करते हैं तो जिस दो भाई-भाई लोग के बीच में प्रभू वहाँ पर नहीं रहा तो वहाँ पर रहेगा द्वेश, ईर्शा, नफरत और सब प्रकार का विरुद बाते जो परमेश्वर के खिलाफ है, तो प्रभू ने लेकिन हमें उस राज्य का सत्य जो हमारे अंदर दिया है, उस प्रेम का सत्य दिया है, जिसके वजे से हम लोग नाये जनव पाए हुए हरेक विश्वासियों को उसी प्रेम के अनुबहों मे याँ पर जी रहे हैं. क्योंकि जो अपने भाई से जुसे उसने देखा है प्रेम नहीं रखता, तो परमेश्वर सी पी जुसे उसने नहीं देखा प्रेम नहीं रख सकता. क्योंकि एक बड़ा सत्या है इस वच्छन के द्वारा हम देख्टे है। कि यदी एक विक्ति अपना भाई से प्रेम करता है, मसी में का भाई को प्रेम करना मतलब क्या, सचा प्रेम क्या है प्रियो, कि उसमें कोई भी गल्तिया नहीं देखता, कोई भी दोष नहीं देखता. लेकिन हर रीती से वो प्रेम करता है उस भाई के लिए प्रात्ना करेगा उस भाई के लिए मध्यस्ती करेगा ये सब बातों में जब हम लोग करते समय में प्रभू का प्रेम है जो अनुबव हम कर पा रहे और उसी को हम बाट रहे अब कर रोमा लेगना 13 इंडे पत्ता हम अखिंगोड वाई की स्नेकिया स्नेकिया नम्मला मन्चला आक्कुन अदे एप वरु नम्मला साधारना आलकार वरेए वो देवस्नेक तु कुर्च उपरे इंगल एनने स्नेकिन इल्ला एंदे अर्थम उरु सहोधर निपोल एंदेल अमने वेने करिद पर रोमा लेगना 14 इनकिद्री इंडे पत्ता हुवाँ वागिवर भाई के अम्लोग एक बात हम लोग को थत्तों को समझना है वम लोग प्रेम प्रेम करके बोलते समय में क्या बाईयों का सब शारीरिक जरुरतों को पूरा करके देना देखा वो भाई ने मेरा यह जरूरत पूरा नहीं किया मतलब वो मुझसे प्रेम नहीं करता है मतलब मुझसे मेरी रखते है प्रियो इस रीती से नहीं है परमेशर का प्रेम का प्रगटी करण बोलते समय में परमेशर का प्रेम का प्रगटी करण इस आदार पर है जो हम प्रेम पडोसी के कुछ बुराई नहीं करता इसले प्रेम रखना विवस्ता को पूरा करना है तो भाई के विशे में कुछ भी प्रकार का बुराई कुछ भी प्रकार का दोश अपना मन में रखना नहीं चाहिए ऐसा चिंता भी नहीं आना विचार आना नहीं चाहिए इस प्रेम रखने के में क्या हो रहा है ववस्ता को पूरा कर रहा है यही तो है येशु मसी का मन जो हमारे विशे में ता येशु मसी जब हमसे प्रेम करते समय में उनका मन में हमारे विशे में क्या विचार था कि मैं जिनसे प्रेम कर रहा हूँ, उनके साथ कुछ भी बुराब होना नहीं चाहिए। अबड़े स्रेह कतिने नरवान, अधे देई बनना में सही चुद बोले, नाम सहोध रिमानिय चाहिए किना आगुन नुला कालपना नमकर दमुरतिके। जिस रिती से हमें प्रमेश्व पिता प्रमेश्वर से हम प्रेम करते, उसी रिती से हमें हमारा जिन्दगी, हमारा समय जो प्रभु ने दिया है, भाईयों के बीच में प्रेम करने में लगा रहने के लिए प्रभु हम सबको साहत करें। अमें प्राइज अलोड प्राइज अलोड